Roll camera action.
अच्छा अच्छा, तो बच्चों कल से आपको उठना है सुबह चार बजे। चार बजे उठने के बाद आपको मेडिटेशन करना है। आधा घंटा मेडिटेशन करने के बाद साढ़े चार से साढ़े पांच बजे तक आपको एक घंटा पढ़ाई करनी है। उसके बाद आपको रेडी हो जाना है स्कूल के लिए। स्कूल के लिए रेडी होके सात बजे आपको निकल जाना है अपने स्कूल के लिए। स्कूल में आप जाके क्या करोगे? स्कूल में जाके पढ़ाई करोगे भाई, है ना। एंड घर पे आके फिर आपको एक घंटा नींद लेनी है, रेस्ट लेना है। उसके बाद आपको करनी है पढ़ाई। अरे ये कौन करता है? ये रियलिस्टिक टाइम टेबल नहीं है। हाय एवरीवन, सो ये रियलिस्टिक टाइम टेबल तो है, बट हो सकता है कि आपके लिए ये पॉसिबल ना हो। क्यों? क्योंकि हम सब लोग अलग तरीके की लाइफ जीते हैं। सबका सोने का टाइम सेम नहीं है, तो सबका उठने का टाइम कैसे सेम हो सकता है? सबका स्कूल जाने का टाइम सेम नहीं है, तो सबका स्कूल वापस आने का टाइम कैसे सेम हो सकता है? तो ये जो सो कॉल्ड टाइम टेबल हमको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे दिए जाते हैं फॉलो करने के लिए, तो ये हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ प्लान या टाइम टेबल हमारे लिए नहीं है। हमें यहाँ पे टाइम टेबल की नहीं, हमको यहाँ पे जरूरत है बात करने की टारगेट टेबल के बारे में। तो आइए उसके बारे में बात करते हैं। हेलो हाय नमस्ते, कैसे हो बेटा आप सब लोग? मेरा नाम है समृद्धि शर्मा और मैं हूं आपकी बायोलॉजी मेंटर, आपकी बायोलॉजी एजुकेटर। बट आज यहाँ पे बायोलॉजी के बारे में बात नहीं होगी, यहाँ पे बात होगी आपके बारे में। आपके बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे पास आते हैं, जहां पे एक क्वेश्चन बहुत ज्यादा आप सभी बच्चे पूछते हैं, मैम हमको Topper बनना है तो हम क्या टाइम टेबल फॉलो करें? तो भाई सबसे पहली बात तो एक कॉमन टाइम टेबल सबके लिए वर्क नहीं कर सकता। तो अगर मैं यहाँ पे आके आपको एक टाइम टेबल दे भी दूं तो इट्स नॉट पॉसिबल कि हम सब लोग उस टाइम टेबल को फॉलो कर पाए, राइट? जब हम सब लोगों की लाइफ एक दूसरे से अलग है, every individual is unique and special, सब एक दूसरे से अलग है, तो सबका टाइम टेबल भी तो अलग होगा ना। एक ही टाइम टेबल सब कैसे फॉलो कर सकते हैं जब हमारा सोने का टाइम, उठने का टाइम, स्कूल जाने का टाइम, काम जाने का टाइम, डिनर का टाइम, लंच का टाइम सेम नहीं है, तो भाई सबके लिए एक सेम टाइम टेबल कैसे फिट हो जाएगा? तो सबसे पहली बात आपको ये समझनी होगी that it is not about time table, it's all about the time management. Time management, time की बात हो रही है। आपको कुछ नंबर्स दिखाती हूं। 86,400, 1440 एंड 24। अब ये क्या है भाई? हम सभी को, मेरे को, आपको, Topper को, प्रधानमंत्री को, प्रेसिडेंट को, हर किसी को यही 86,400 सेकंड्स मिलते हैं दिन में, यही 1440 मिनट्स मिलते हैं दिन में, और यही 24 घंटे, यही 24 आवर्स मिलते हैं दिन में।
अब ये हमारे ऊपर है कि हम इन सेकंड्स को, इन मिनट्स को, इन आवर्स को कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं। It's all about time management, it's all about the target tables जो हम अपने लिए सेट कर रहे हैं, not about the time table. तो सबसे पहले तो बेटा ये जो टाइम टेबल का कॉन्सेप्ट है जो कि आप दूसरों से मांगते हो, इसको भूल जाओ। अपने लिए आप टारगेट टेबल सेट करो एंड टारगेट टेबल्स को बना के आप अपना एक टाइम टेबल खुद से बनाओ। I hope this is clear. अब जैसा कि मैंने कहा कि भाई हम सभी के पास क्या है, 24 घंटे हैं, सबके पास ही 24 घंटे हैं। ऐसा तो कोई नहीं है ना कि पृथ्वी के कोने से निकल के यार बोले कि नहीं जी मेरे पास तो 25 घंटे हैं, मेरे को तो 25 घंटे मिलते हैं। ऐसा नहीं है, हम सभी के पास 24 घंटे हैं एंड इन 24 घंटों को हमें क्या करना है, एफिशिएंटली यूटिलाइज करना है। अपने गोल्स को सेट कर रखा है हमने, गोल्स को सबने सेट कर रखा है, बट हम उस तरीके से क्या परफॉर्म कर पा रहे हैं? नो। क्यों? क्योंकि हम इस टेक्नोलॉजी, है ना, इस डिजिटल दुनिया में इतना बह गए हैं, इतना खो गए हैं कि हम अपने 24 घंटे के कितने सारे घंटे यूं ही वेस्ट कर देते हैं। ठीक है। एंड जब मैं हम बोलती हूँ ना, I am also included in this. And जब मैं खुद अपने लिए कोई टाइम टेबल नहीं फॉलो कर पा रही हूं तो how can I ask you कि आप ऐसे करो, गलत बात है ना। चलिए जी, तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो 24 घंटे हम सबको मिले हैं, इसको हमें कैसे एफिशिएंटली यूटिलाइज करना है। चलिए जी, तो यहां पे एक रूल होता है, एक फॉर्मूला होता है जिसको बोला जाता है द ट्रिपल एट फॉर्मूला और द एट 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 रूल। अब ये 888 रूल क्या है, है ना, सोशल मीडिया पे बहुत जगह आपने इस 888 रूल के बारे में सुना होगा, तो जरा एक बार इसको डिस्कस कर लेते हैं। ये जो 888 रूल है, ये 88 रूल ये कहता है कि भाई जो हमारा 24 घंटे का पूरा का पूरा दिन है उसको हम अपने तीन, तीन ब्रैकेट्स में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, तीन पॉकेट्स में डिवाइड कर सकते हैं। 8 आवर की एक पॉकेट होगी, एक आवर की एट, एक पॉकेट होगी और तीसरी पॉकेट भी होगी 8 आवर्स की, एंड टोटल हो जाएगा 24 आवर्स। तो 8 8 रूल ये कहता है कि भाई जो आपके 24 घंटे हैं उन 24 घंटों में आपका जो 8 घंटे का टाइम होना चाहिए that should be, that should be dedicated to good sleep, है ना। आती सबसे पहले मैम ने नींद के बारे में बात करनी शुरू कर दी है ना, सोने के बारे में बात शुरू कर दी। But let me tell you, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हो कि आपके ये वाले दोनों ब्रैकेट, ये वाले पॉकेट्स आप ढंग से यूटिलाइज करो, ढंग से फंक्शन करो आप, तो आपको अपने दिन में बेटा 7 से 8 घंटे की लीन-, नींद लेनी बहुत जरूरी है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपनी बॉडी को चार्ज्ड अप रखो। भाई फोन चलाते हो, अगर उस पर बहुत देर तक गेम खेलते रहोगे, चलाते रहोगे तो फोन गर्म हो जाएगा, है ना। एंड फिर क्या होगा, खुद हाथ में नहीं ले पाओगे, फोन को साइड में रखोगे इसे। तो बेटा आपका जो दिमाग है ना, आप स्टूडेंट लाइफ में हो, आप कंटिन्यूअसली हर टाइम अपना क्या है बेटा इस ब्रेन को यूज कर रहे हो, इसको रेस्ट देना जरूरी है, है ना। जब फोन पूरा यूज हो जाता है, चार्जिंग खत्म हो जाती है, तो उसको चार्जिंग पे लगाते हो ना, चार्जिंग पे लगाते हो, वैसे ही बेटा आप पूरा दिन अपने इस दिमाग को, इस ब्रेन को यूज कर रहे हो। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इसको चार्ज अप करो। एंड हमारी बॉडी खुद को, अपने ब्रेन को कब चार्ज अप करती है? जब हम अच्छी नींद लेते हैं। तो seven to eight hours of sleep is very important. आप इसको तोड़ भी सकते हो भाई, आपने रात के टाइम पे सात घंटे की नींद ले ली, स्कूल से आने के बाद फटाफट से एक घंटे की पावर नैप ले ली। तो जरूरी नहीं है कि भाई मैम ने कहा आठ घंटे सोना है, हम तो आठ घंटे सोते रहेंगे। Seven to eight hours sleep is very important. Seven hours से कम स्लीप नहीं लेनी है, आप स्टूडेंट लाइफ में हो, ठीक है। एट इवन आप इस टाइम अपनी ग्रोथ स्टेज में हो अपनी लाइफ में, आपकी बॉडी में भी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट चल रही है, तो उस टाइम पे आपकी बॉडी को अच्छी साउंड स्लीप की जरूरत है। So eight hours of sleep is very important. The next is, the next is यहाँ पे जब हम एट एट रूल की बात करते हैं तो यहाँ पे लोगों को बोला जाता है वर्क। अरे भाई वर्क क्या है तुम्हारा? तुम्हारा वर्क पढ़ाई है। एंड एक काम हम बहुत सारे दिनों से कर रहे हैं ना, थक गए हैं। क्या थक गए हैं? स्कूल जा जा के थक गए हैं, है ना। तो एट आवर्स का जो हमारा स्कूल का ब्रैकेट है, जो पॉकेट है, वो हमारी कब चली जाती है बेटा? स्कूल के टाइम पे चली जाती है। एंड बहुत सारे, बहुत सारे बच्चों को तो यार कितना ट्रैवल भी करना पड़ता है, है ना। सुबह सुबह बस में बैठ जाते हैं, फिर एक घंटा लगता है, फिर स्कूल में छह घंटे, फिर एक घंटा आने में, तो लगभग जो हमारा आठ घंटे का टाइम है वो हमारा स्कूल में चला जाता है। अब क्या बचा जी? आठ घंटे सोने में चले गए, आठ घंटे स्कूल में चले गए, अब क्या बचा? अब बचा आठ घंटे। अब इस एक, इस एट आवर्स में खाना भी खाना है, इंस्टाग्राम भी चलाना है, पबजी भी खेलनी है, यूट्यूब भी देखना है, सीरीज भी देखनी है। मेन बात तो मैम कर ही नहीं रही, क्योंकि तुम्हारे लिए तो वो मेन है ही नहीं ना पढ़ाई, वो तो आखिरी में आती है भाई, वो तो हमारे लिए बिल्कुल आखिरी का टास्क है, लीस्ट प्रायोरिटी का टास्क है। जब ये सबसे फुर्सत मिल जाए तो मैम सोच लेते हैं कि हाँ भाई पढ़ाई करनी है। ऐसा नहीं है बेटा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब ये जो आपका आठ घंटे की ये जो पॉकेट है, ठीक है, ये होनी चाहिए dedicated, this should be dedicated for the efficient work, ठीक है, एफिशिएंट सेल्फ वर्क बोलना चाहिए मुझे, क्योंकि ये वो आठ घंटे हैं जो अपने आप को आप दे रहे हो, जो आप खुद को पूरा दिन में दे रहे हो, क्योंकि ये सोने में चला गया, स्कूल में चला गया, अब इस आठ घंटे को आप कैसे यूटिलाइज कर रहे हो। Life is all about balance, life is all about balance. And let me tell you, हम कभी भी बैलेंस इधर उधर नहीं ढूंढ सकते, हमें अपनी लाइफ का बैलेंस खुद क्रिएट करना है। तो हमको बैलेंस बनाना है अपने स्कूल टाइम में, हमें बैलेंस बनाना है अपने स्लीप और रिलैक्सिंग टाइम में, और हमें बैलेंस बनाना है अपने उस एफिशिएंट वर्क में जिसमें हम पढ़ाई भी करेंगे, हम सेल्फ स्टडी भी करेंगे, हम रिविजन भी करेंगे, हम सब कुछ करेंगे। तो it's all about these eight hours, हम कैसे इस एट आवर्स को यूटिलाइज कर रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, हम इस एट आवर को क्या करेंगे, हम इस एट आवर को डिवाइड कर देंगे तीन पॉकेट्स में। हम क्या करेंगे भाई, हम इस एट आवर के पॉकेट को और फर्दर थ्री पॉकेट्स में क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। हमारे जो एट आवर्स है बेटा, इसमें से एट आवर्स में से आपके जो सिक्स आवर्स होंगे, जो सिक्स आवर्स होंगे that should be dedicated to six hours of six hours of self study. ये आपके बेटा छह घंटे की सेल्फ स्टडी होनी चाहिए। अब इसमें छह घंटे के बाद बेटा हमारे पास कितना टाइम बचा? टू आवर्स। इसमें से बेटा हम वन आवर डेडिकेट करेंगे किसको? वन आवर डेडिकेट करेंगे हम खाने पीने को। भाई लंच भी करना है, डिनर भी करना है, शाम को मोमोज भी तो खा के आने हैं दोस्तों के साथ, ठीक है। तो इसमें से जो हमारा वन आवर रहेगा वो हमारा रहेगा मील्स के लिए। एंड ये जो हमारा मील वाला टाइम होता है ना, लंच का, डिनर का, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसी बहाने हम अपने परिवार के साथ बैठते हैं, इसी बहाने हम अपने फ्रेंड्स के साथ बैठते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम बिल्कुल रेजुविनेट हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जो हमारा वन आवर का टाइम बचा, वन आवर हमारा हो गया किसके लिए? वन आवर हमारा हो गया रिलैक्सेशन। वन आवर हमारा हो गया रिलैक्सेशन का। तो भाई सबसे पहले वन आवर रिलैक्सेशन की ही बात कर लेते हैं, है ना। तो वन आवर की रिलैक्सेशन में आपको म्यूजिक सुनना पसंद है तो आप म्यूजिक सुनो, आपको बाहर जाना अच्छा लगता है आप दोस्तों से मिलो, आपको खेलना है कोई outdoor activity, outdoor activity is very important. Running चले गए, जॉगिंग चले गए, पार्क चले गए, योगा चले गए, है ना, दोस्तों के साथ ऐसे ही बाहर पार्क में क्रिकेट खेलने चले गए, है ना, या फिर ऐसे मन किया तो भाई गॉसिप करने ही चले गए, ठीक है। फोन पे तो प्लीज टाइम वेस्ट ना ही करो, इट्स नॉट गुड, है ना, नॉट गुड, बट अनअवॉइडेबल तो बिल्कुल नहीं हम बोल सकते, है ना, अनअवॉइडेबल तो नहीं है, ठीक है। आ, तो हम क्या करें, काम तो चल, ठीक है, फोन तो हम सबके पास है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बट इस वन आवर रिलैक्सेशन टाइम पे बेटा आप कोशिश करो आपका स्क्रीन टाइम ना इन्वॉल्व हो। वन आवर ऑफ मील्स की बात हो गई, अब बारी आ जाती है इन छह घंटे की। अब मैम हम छोटी सी नन्ही सी जान, अब इस छह घंटे में हम क्या क्या करें? हमें मैम ट्यूशन जाना होता है, ट्यूशन नहीं तो मैम हमारी ऑनलाइन कोचिंग है वो करनी है, क्या क्या करें, कैसे करें? तो भाई इस छह आवर की इस पॉकेट को हम क्या करेंगे, अगेन हम तीन पॉकेट्स में क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। जो हमारी जो छह घंटे हैं बेटा, उस छह घंटे में से हमारे तीन आवर्स चले गए किसके अंदर, हमारी कोचिंग के अंदर, ट्यूशन क्लासेस हो गई, ऑनलाइन क्लासेस हो गई उसके अंदर, ठीक है जी। अभी तुम छोटे बच्चे हो, क्लास नाइन टेंथ के बच्चे हो, तो अप्रोक्सीमेटली तुम्हारी इतनी देर की ही क्लास होती होगी डेली, है ना, इससे ज्यादा लंबी तो नहीं होती होगी। उसके बाद बेटा जो पूरा दो घंटे का टाइम है इसमें, ठीक है, वो आप क्या करो बेटा, प्योर सेल्फ स्टडी, बिल्कुल सेल्फ स्टडी। तो जो भी चीजें आप स्कूल में पढ़ रहे हो, जो भी चीजें आप अपने कोचिंग में, ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ रहे हो बेटा, वो पूरा का पूरा ये दो घंटा खुद को सेल्फ स्टडी में लगाओ, ठीक है, सेल्फ स्टडी में लगाओ। एंड जब मैं बोलती हूँ बेटा सेल्फ स्टडी, सेल्फ स्टडी में बेटा यहाँ पे वो जो आपने स्कूल में पढ़ा, जो आपने कोचिंग क्लासेस में पढ़ा उसका रिवीजन, जो आपको असाइनमेंट डीपीपी डीएचए दिया गया, उसका प्रैक्टिस, सैंपल पेपर हो गया, रिवीजन हो गया, वो आप इस दो घंटे में करो। एंड उसके बाद मैम स्कूल जाते हैं, होमवर्क भी तो मिलता है, फाइलें भी तो बनानी है, है ना। तो बेटा वन आवर जो इसमें हो गया, वन आवर जो हो गया उसमें, वो उसमें चला गया हमारा किसमें, स्कूल होमवर्क में। वन आवर हमारा चला गया स्कूल होमवर्क में। एक तो भाई सबसे पहले ना इस बात को समझ लो बेटा, ये छह आवर, ये मत सोचो कि यही टाइम है हमारा पढ़ने का, यही है छह घंटे। बेटा जब तुम स्कूल में आठ घंटे देकर आ रहे हो, माता पिता कितनी सारी फीस दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए बस बैग पैक उठ करके लेके चले गए, बस टाइम पास करके आ गए। नो, जो स्कूल में पढ़ते हो वो अपनी कोचिंग में, अपनी ऑनलाइन क्लासेस में रिवाइज करो जब वहां पे टीचर पढ़ा रहा है। एंड अगर मान लो कोई चैप्टर ऑनलाइन क्लास में या कोचिंग में पहले हो गया, तो बेटा जब स्कूल में होगा तो स्कूल में उसको रिवाइज करो। टॉपर्स ऐसे नहीं बनते हैं बेटा, टॉपर्स बनते हैं अच्छे टाइम मैनेजमेंट से, वो कभी भी अपना टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो स्कूल का पढ़ाया हुआ कोचिंग में रिवाइज, कोचिंग में पढ़ाया हुआ स्कूल में रिवाइज, ऐसे होते हैं कॉन्सेप्ट्स हमारे क्लियर और, और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग। तो पता चल गया कैसे क्या करना है। अब थोड़ा इसके बारे में बात कर लेते हैं भाई। अब इस छह घंटे को हम कैसे एग्जीक्यूट करें, हम इस छह घंटे को कैसे एग्जीक्यूट करें, कैसे काम करें भाई। तो it's all about the three P's, ठीक है, it's all about the three P's. पहला P, second P, fourth P and वैसे तो चार पी है ना, it's not about three P's, it's about four P's. तो पहला पी हमारा यहाँ पे है, पहला पी हमारा यहाँ पे है plan. You have to plan everything. Plan कर लिया, अब उसको प्रायोरिटाइज करो, प्रायोरिटाइज करो। प्रायोरिटाइज करने के बाद बेटा सिर्फ प्रायोरिटी पे रखने से कोई चीज थोड़ी हो जाएगी, उसको परफॉर्म करो। एंड जब ये सब करोगे तो you will be able to produce, produce what, produce good results. तो बेटा if you want to produce good results, it's very important कि हम चीजें प्लान करें। एंड जैसा कि मैंने कहा, प्लान कोई भी चीज हम करते हैं, टाइम टेबल बना लेते हैं। टाइम टेबल बनाने से कुछ नहीं होता बेटा, उसको करना भी जरूरी है। एंड चीजें हम तब कर पाएंगे जब हमारे सामने होगा कि हमको करना क्या है, कैसे करना है, राइट। तो जब हम प्लान की बात करते हैं, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि या तो भाई हम अच्छे से प्रॉपर टाइम टेबल बना ले कि मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, मुझे ये करना है, वो करना है। But most of the time क्या है भाई, मोस्ट ऑफ द टाइम ये पॉसिबल नहीं हो पाता, नहीं हो पाता, सच में नहीं हो पाता, राइट। तो फिर क्या करें भाई, क्या करें? तो बेटा आप टारगेट टेबल बनाओ। आप अपने लिए क्या करो, टारगेट टेबल बनाओ। अब टारगेट टेबल क्या होता है, what is a target table, ये चीज करनी है। टारगेट टेबल का मतलब क्या है यहाँ पे देखो बेटा, समझेंगे।
टारगेट टेबल जैसे फॉर एग्जांपल बेटा मान लो तुम्हारा गोल क्या है, मान लो लेट से तुम्हारा गोल है 95%, है ना। 95% क्यों गोल मान के बैठे हो पहले तो ये बताओ, है ना। मैंने इतने सारे वीडियोस देखे हैं, वहां पे ना बच्चे बोलते रहते हैं हे भगवान, हे माता रानी, ऐसा हो कि हम सब बच्चों के 95% मार्क्स आए, 98% मार्क्स आए। बेटा मांग रहे हो तो 100% मांगो ना, ये 95% क्यों मांग रहे हो, 100% मांगो, ठीक है। चलो जी, मान लो तुम्हारा गोल 95% है, ठीक है, तो मैं अपने नाइन्थ में टेंथ में इतने मार्क्स लाने हैं, ठीक है। और मान लो तुम जो भी पढ़ रहे हो बेटा, मान लो लेट से English, Hindi, math, science, SST, जो भी तुम सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, टोटल तुम्हारे पास कितने चैप्टर्स हैं उसमें, मान लो तुम्हारे पास क्या है टोटल, तुम्हारे को 40 चैप्टर कवर करने हैं, है ना, English, Hindi, math, science, SST सब कवर करके टोटल 40 चैप्टर करने हैं। अब क्या करें भाई, मैम अभी चल रहा है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में तो मैम पेपर ही है। तो बेटा फरवरी में पेपर है तो क्या फरवरी का वेट करोगे? नहीं ना, फरवरी का वेट करोगे? नहीं करोगे। तो क्या करना है भाई, क्या करना है भाई, अभी से तैयारी शुरू करनी है, अभी से तैयारी शुरू करनी है, ठीक है। तो तुम्हारे पास टाइम कितना बचा है, तुम्हारे पास बचे हैं कितना टाइम, तुम्हारे पास बचा है चार महीने का टाइम, चार महीने का टाइम बचा है। लेट से तुम्हारे पास अभी चार महीने का टाइम है, तो भाई तुम्हारे पास चार महीने का टाइम है, तो अब हमें एक मेरे को चालीस चैप्टर कवर करने हैं, तो मैं क्या करूंगी भाई, मैं इस चालीस चैप्टर को डिवाइड कर दूंगी किसके साथ, मैं इसको डिवाइड कर दूंगी चार महीने के साथ। तो इसका मतलब ये है कि मुझे मुझे मेरा एक टारगेट बन गया, मेरे लिए यहाँ पे क्या हो गया, एक टारगेट सेट हो गया कि मुझे एक महीने में, मुझे एक महीने में क्या करना है, मुझे एक महीने में दस चैप्टर खत्म करने हैं, ठीक है। मुझे एक महीने में क्या करना है, दस चैप्टर खत्म करने हैं। एंड बेटा ये तो दस चैप्टर होने चाहिए ना, दिस शुड बी मिक्सचर. इसमें फिजिक्स का भी एक चैप्टर होना चाहिए, केमिस्ट्री का होना चाहिए, एक एसएसटी का होना चाहिए, मैथ्स का होना चाहिए, ठीक है। एंड ये डिपेंड करता है कि प्रायोरिटी क्या है, आप कौन से सब्जेक्ट में अच्छे हो, कौन से सब्जेक्ट में आप थोड़ा वीक हो, ये उसके हिसाब से होना चाहिए। तो आपके पास क्या हो गया, एक टारगेट सेट हो गया। एंड टारगेट ऐसे नहीं बेटा, एक महीने में कितने दिन है भाई, एक महीने में होते हैं तीस दिन, ठीक है, तीस दिन। तो इसका मतलब ये है कि भाई अगर तीस दिन में दस चैप्टर कंप्लीट करने हैं तो जल्दी बताओ एक दिन में कितना, हमें हमें एक चैप्टर कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम मिल रहा है, हमें एक चैप्टर कंप्लीट करने के लिए, हमें एक चैप्टर कंप्लीट करने के लिए मेरे पास कितने दिन है भाई, मेरे पास कितने दिन है, मेरे पास तीन डेज हैं। बहुत मुश्किल है क्या, बहुत मुश्किल है क्या, एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए तीन दिन मिल रहे हैं, बहुत मुश्किल है क्या, बिल्कुल भी नहीं है। तो टारगेट सेट हो गया है, टारगेट सेट हो गया है। अब इस टारगेट को क्या करना है बेटा, इस टारगेट को मुझे फुलफिल करना है, कंप्लीट करना है। टारगेट सेट हो गया, चलो जी। अब बेटा टारगेट जब हमने प्लान आउट कर लिया, अब हमको क्या करना है, प्रायोरिटाइज करना है, है ना, कि ये जो 10 चैप्टर है, ये जो 10 चैप्टर है हमको कैसे कवर करने हैं, इसमें चीजें मुझे कैसे करनी है। तो एक चीज बेटा इसमें याद रखेंगे, एक चीज इसमें याद रखेंगे, है ना, आपको, आपको इसमें क्या करना है बेटा, आपको पहले प्रायोरिटाइज करना है कि क्या मेरा, मतलब इसमें मेरा सब्जेक्ट कौन सा अच्छा है, है ना। तो जो बेटा आपको जो, जो सब्जेक्ट या जो चैप्टर आपको टफ लगते हैं वो आप पहले करो, एंड जो आपको थोड़ा इजी लगता है वो आप बाद में करो, ठीक है। उसके अलावा बेटा मैं ये कहूंगी जो भी सब्जेक्ट्स हमारे थोड़े लॉजिकल हैं, जैसे कि फिजिक्स हो गया, मैथ्स हो गया, ठीक है, इनको आप ज्यादा हाई प्रायोरिटी पे रखो, क्योंकि हमारे जो मेमोरी बेस्ड, मेमोरी या थ्योरी बेस्ड, थ्योरी बेस्ड हमारे क्या होते हैं, चैप्टर्स होते हैं या सब्जेक्ट्स होते हैं, वो हम बाद में भी क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए, ये आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए, ठीक है जी। अब, अब परफॉर्म करो, प्लान कर लिया भाई, ऐसे करना है, ऐसे करना है, अब क्या करो बेटा, अब उसको परफॉर्म करो। जो भी आपने टारगेट अपने लिए सेट किया है ना, एक शॉर्ट टर्म टारगेट आपने सेट कर लिया है कि भाई मुझे 3 दिन में एक चैप्टर कंप्लीट करना है, 3 दिन में मुझे एक चैप्टर कंप्लीट करना है, तो उसको फॉलो करो। एंड हमेशा ना एक बात याद रखना बेटा, जो 3 दिन में तुम एक चैप्टर कंप्लीट कर रहे हो तो 3 दिन एक ही चीज मत पढ़ते रहो, 3 दिन एक ही चीज मत पढ़ते रहो, ठीक है। 1.5 दिन कुछ और पढ़ो, 1.5 दिन कुछ और पढ़ो, 6 दिन में तुमको 2 चैप्टर कंप्लीट करने हैं, समझ रहे हो? तो बेटा आप इस चीज को इस तरीके से समझो, आप आधा आधा बांट लो, क्योंकि एक ही चीज बार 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 पढ़ते रहेंगे तो क्या होगा बेटा, दिमाग काम करना बंद कर देगा, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म टारगेट को फुलफिल करो, कंप्लीट करो, एंड साइड बाय साइड बेटा उसको कर लिया, साथ साथ उसको रिवाइज भी करना जरूरी है। हम आगे आगे का पढ़ते जाएंगे तो पीछे का भूल जाएंगे। Revision is very important. And जब हमारा टारगेट पूरा हो गया, चैप्टर हमारा तैयार हो गया, रिवाइज कर लिया है, तो भाई इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि हम क्या करें, हम सैंपल पेपर करें, हम उससे रिलेटेड पीवाईक्यूज करें, पीवाईक्यूज करें, ठीक है। एंड ये सब बेटा करोगे तो you will be able to produce good results, ठीक है, you will be able to produce good results. हमेशा याद रखना बेटा, कोई भी बच्चा Topper बन के पैदा नहीं होता है, उसका हार्डवर्क, उसका डेडिकेशन, उसका डिटर्मिनेशन, ठीक है, एंड उसका फोकस एंड कंसंट्रेशन उसको क्या बनाता है, Topper बनाता है। तो Topper बनना कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आप किसी भी Topper से पूछना, किसी भी कैटेगरी के Topper से पूछना, आप नीट के Topper से बात करो, जेई के Topper से बात करो, आप यूपीएससी के Topper से बात करो, किसी भी Topper से बात करो, वो सिर्फ यही बोलेंगे कि हमने जो भी किया हमने फुल कंसिस्टेंसी के साथ किया, फुल कंसंट्रेशन के साथ किया, एंड हमने क्या किया, हमने खुद पे बिलीव करना नहीं छोड़ा। अगर हमने कोई चीज अपने लिए ड्रीम करी थी तो हमने उसको अचीव किया है, किसके साथ, एक सेल्फ बिलीव के साथ। उन्होंने अपने ऊपर विश्वास करना नहीं छोड़ा। मैं हर बच्चे को यह बात बोलती हूँ बेटा, अगर आप चाहते हो कि सोसाइटी, आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड्स आपको क्या करें, आपको कुछ माने कि हाँ भाई ये कुछ कर सकता है, आप चाहते हो कि उनका सपोर्ट मिले, तो बेटा पहले आप खुद को सपोर्ट करो, खुद में बिलीव रखो, सेल्फ बिलीव क्या करना है आपको प्रैक्टिस करना है। खुद को डेली सुबह उठ के क्या बोलना है, यस आज जो मैंने अपना टाइम टेबल बनाया है, आज के लिए जो मैंने टारगेट बनाया है, मैं उसको क्या करूंगा, मैं उसको करूंगा या करूंगी, उसको फुलफिल करूंगा या करूंगी। एंड डेली पॉजिटिव वर्ड्स बोलो खुद को, कभी भी खुद को क्या करो, डीमोटिवेट मत करो। बेटा दुनिया आपको डीमोटिवेट करने के लिए है, काफी है, तुम क्यों कर रहे हो खुद को डीमोटिवेट? अपने आप को हमेशा मोटिवेटेड रखना है, खुद को पॉजिटिव रखना है। And let me tell you बेटा, लाइफ है कुछ ना कुछ हमेशा हो जाता है, और ये तो बिल्कुल भी मत सोचना कि अगर तुम Topper नहीं बन पा रहे हो तो तुम लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। There are ample of people there, ठीक है, जो मे बी अपनी क्लास में फर्स्ट नहीं आते थे, ठीक है, पर फिफ्थ सिक्स आके भी बहुत अच्छा कर रहे हैं लाइफ में। तो इट्स ऑल अबाउट बैलेंस। आपसे क्या करना है, एट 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 रूल को फॉलो करना है, अपनी लाइफ में अच्छा बैलेंस बना के अच्छे से पढ़ाई करके अपने करियर में सक्सेसफुल होना है। अब मिलते हैं हम कब, जब तुम बन जाओगे Topper. चलिए बेटा, thank you so much, bye bye.